हेलो दोस्तों दोस्तों देखो पठान के जो मैंने आपको रिव्यूज़ बताए हैं, जो फर्स्ट रिव्यूज़ बताए थे वो रियल थे। उसमें जो लोगों को डाउट है कि भाई वो फेक थे, ऐसा थे, देखो भाई मैंने ट्विटर से लाइव रिव्यूज़ लिए थे, वो यूएई यूएसए के रिव्यूज़ थे। इवन यूट्यूब चैनल पे भी कुछ यूट्यूब चैनल्स पे उन्होंने पब्लिक रिव्यूज़ डाले हैं, उनके ही मैं आपको कमेंट्स बता रहा था कि क्या है क्या नहीं। तो उसमें जिन लोगों को डाउट था भाई, डाउट करने का तो सवाल आता ही नहीं है, मैं मन से क्यों डालूँ कोई भी रिव्यू। मैंने इवन आपको बॉलीवुड हंगामा की तरफ से वगैरह जो भी रिव्यूज़ आए वो बताए हैं। इवन मैंने ये भी प्रॉमिस किया था कि रात को कुछ रिव्यूज़ अगर नए आएंगे तो उसके बारे में मैं डेफिनेटली बात करूँगा, तो उसके बारे में ही अभी मैं बात कर रहा हूँ। देखो I don't care यार कि दोस्तों लोग क्या कहते हैं, ओके। अब यहाँ पे कुछ रिव्यूज़ आए हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। आ, कुछ रिव्यूज़ निगेटिव भी है, कुछ पॉजिटिव भी है, तो ऐसा नहीं है भाई कि मैं कोई मन से ही दे रहा हूँ। Grand comeback by King Khan, 10 में से 10, 5 में से 5 star, sorry. This is great comeback from SRK, always been a king of Bollywood. People who are boycotting because of stupid issues, they are mentally sick. And just watch the movie, you will love it for sure. एक यहाँ पे जो रिव्यू देखने को मिल रहा है मुझे, boring, time wasting, please King Khan. Just minute, इसने क्या लिखा है, stop playing that that type of roles in movies, it it doesn't suit you. और उसने एक स्टार दिया है 5 में से। और एक रिव्यू मुझे देखने को मिला है, John was good, SRK was too good, Deepika was slightly disappointed disappointing, but still I must say that action was outstanding and still there is lack of suspense, lack of story, and I will give you 2.5 stars. और एक यहाँ पर रिव्यू जो मुझे देखने को मिल रहा है, completely advance spy movie, outstanding outstanding outstanding, 5 out of 5 stars उसने दिए और उसने ये बोला है कि it's a high level movie, SRK was fantastic, John was too surprising and Deepika की भी तारीफ़ वहाँ पे मुझे जो देखने को मिल रही है कि उसके लिए तो बहुत कुछ लिखा है। और उन्होंने एक यहाँ पे लिखा है टोटल टाइम वेस्टिंग, एक और 2 स्टार दिए है। यहाँ पर और एक लिखा है all time blockbuster is loading, just wait and watch guys. Okay, और एक ने नहीं, कुछ स्पॉइलर से वो नहीं बताऊंगा मैं यहाँ पे।
उन्होंने मूवी का सीक्रेट रिवील करने की कोशिश करके थोड़ा सा स्पॉयलर्स दे के एक एक दो दो स्टार्स दिए। मैं उन रिव्यूज़ को नहीं बोलूँगा और आपका मज़ा किरकिरा नहीं करूँगा दोस्तों। हाँ, एक रिव्यू मुझे जो देखने को, देखो एक अंदाज़ा आया है कि मिक्स रिव्यूज़ आए, it's not hundred percent positive hundred percent negative. तो भाई हर मूवी का ऐसा ही रहता है, ये नहीं आप कितनी भी अच्छी मूवी बनाओ उसको अच्छे भी रिव्यूज़ आते हैं, बुरे भी रिव्यूज़ आते हैं। तो ये तो भाई लाइफ का रूल है कि सबको, कोई कितना भी अच्छा हो या फिर कोई कितना भी बुरा हो, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बुरे में भी किसी को अच्छा ही दिख जाती है और अच्छे में भी किसी को बुरा ही दिख ही जाती है। तो हम उसको कुछ नहीं कर सकते। जो मेरे पास रिव्यूज़ थे मैंने आपके साथ शेयर किए। अब तो दोस्तों अब कल डायरेक्ट थिएटर एक्सपीरियंस ही बताऊंगा कैसा था, एंड that's it. ये पब्लिक रिएक्शंस थे, इसमें अपना ओपिनियन कुछ भी नहीं है। शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, आपको क्या लगता है ये मूवी कैसी होगी कमेंट्स में बताना ज़रूर। Thank you.